हाय स्टूडेंट्स, एग्ज़ाम होने की वजह से आज मैं आपको हिंदी में एग्ज़ाम किस तरह से देते हैं उसका एक डेमो दिखाने जा रहा हूँ। ठीक है, सभी ने मेरा पिछला वीडियो देखा होगा तो सबको पता है हमारी एग्ज़ाम 60 मिनट्स की होती है, 50 क्वेश्चंस होते हैं, पर क्वेश्चंस 1 मार्क्स होता है, निगेटिव मार्किंग नहीं होती, पासिंग मार्क्स आपको 50 आउट ऑफ 20 होते हैं। ये एग्ज़ाम आप मोबाइल या कंप्यूटर्स पे दे सकते हो। ये अभी की एग्ज़ाम आपकी थ्योरी बेस के ऊपर होती है, तो फुल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस रहेंगे आपको। इस तरह से आपकी एग्ज़ाम रहेगी। तो फर्स्ट देखो हिंदी में किस तरह से आपको यहाँ पर सॉल्व करने दिया जा रहा है। वेब की दुनिया में एक साइट से दूसरी साइट पर जाने के प्रक्रिया को क्या कहते हैं? लिंकिंग, नेविगेटिंग, हैपिंग या पेजिंग। ठीक है, एक साइड से दूसरी साइड की, दूसरे साइड पर जाने की प्रक्रिया को कहते हैं नेविगेटिंग। इसमें से कौन एक सर्च इंजन है? गूगल, अल्टाविस्टा, बिंग्स, ये सभी। तो ये सभी हमारे क्या है? सर्च इंजन है। Save and next. किसी को मेल भेजने के लिए आपको जरूरत होती है dash dash, residence address, internet cabin connectivity, fax address या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर ले लेना इंटरनेट कनेक्टिविटी। कीवर्ड्स की मदद से यूजर को डेटा खोजने की सुविधा प्रदान करने वाली वेबसाइट कहलाती है dash dash. Chat engine, routers, web servers या सर्च इंजन। तो जो भी हम इंफॉर्मेशन सर्च करते हैं उसे क्या कहते हैं? Search engine. Web spider और वेब क्राउलर्स ये डैश डैश उदाहरण होते हैं, ब्राउजर्स या सर्च इंजन या एच टी एम एल प्रोग्राम या फ्लेम्स। तो यहाँ पर ले लेना है सर्च इंजन। अपनी एक्सेल शीट के एक और कॉलम डालने के लिए आप किस विकल्प पर क्लिक करेंगे? Insert sheets column, insert sheets, insert cells, insert sheet row. Column बढ़ाना है तो आपको इंसर्ट शीट कॉलम ले लेना है, then save and next. M S Excel की वर्कशीट की वर्कशीट में पहले सेल्स का नाम डैश डैश होता है, तो A one column name plus row number.
निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प एम एस एक्सेल में मौजूद नहीं है? ऑटोसम, टेबल, स्लाइड्स मास्टर या चार्ट्स। स्लाइड मास्टर ये हमारे पावर पॉइंट में आता है, तो यहाँ पर ले लेना है slide master. Merge and centre विकल्प कहाँ मिलता है? होम टैब के फॉन्ट ग्रुप में, होम टैब के अलाइनमेंट ग्रुप में, व्यू टैब के अलाइनमेंट ग्रुप में या फाइल मेनू के अलाइनमेंट ग्रुप में। तो होम टैब में अलाइनमेंट ग्रुप में आपको क्या मिलता है? Merge and centre. Excel sheet के कॉलम्स की चौड़ाई मैनुअल रूप से एक विशिष्ट मूल्य पर सेट की जा सकती है, सही या गलत? सही। आप अमाउंट डाल के वहां पर एडजस्ट कर सकते हो। यदि कंप्यूटर पर कोई भी वर्ड या एक्सेल फाइल प्रिंट होती है तो उस प्रिंट आउट को डैश डैश कहा जाता है। प्रिंट करने के बाद वो फाइल क्या बनती है? हार्ड कॉपी बनती है। सॉफ्ट कॉपी फाइल कंप्यूटर में रहती है तब तक उसे कहा जाता है। एक्सेल में विभिन्न सेल के ऑर्डर कलर को बदलने के लिए आप डैश डैश का उपयोग कर सकते हैं। Line colour, fill colour, text colour, no colour. अभी बॉर्डर को कलर देना है तो किससे दिया जाता है? लाइन कलर से दिया जाता है। एम एस आउटलुक में डैश डैश यह एक सभी, एक ऐसी लोकेशन है जहां आप आई हुई सारी ईमेल्स देखते हैं और स्टोर होती है। सो इनबॉक्स में सभी मेल आते हैं। सो यहाँ पर लेना है इनबॉक्स। किसी अपॉइंटमेंट को इवेंट में बदल सकते हैं लेकिन इवेंट को अपॉइंटमेंट में नहीं, सही या गलत? गलत। उन आइकनों में से आप आमतौर पर आउटलुक के नाम में कौन दिखाई देते हैं? Mail icon, address book icon, new folder icon या टेक्स्ट आइकॉन। सो ज़्यादातर हमें मेल आइकॉन ज़्यादातर दिखाई देता है। इंटरनेट द्वारा मैसेजेस तथा इलेक्ट्रॉनिक डॉक्यूमेंट्स की लेन देन के लिए डैश डैश का इस्तेमाल होता है। ईमेल, वर्डपैड, ई शॉपिंग या सीपीयू। ईमेल सेंड और रिसीव से करते हैं हम, तो यहाँ पर इंटरनेट से ज़्यादातर ईमेल भेजते हैं। अगर कोई आपको बताए कि उन्होंने आपके एक ईमेल भेजा है लेकिन आपको वह नज़र नहीं आ रहा तो आप क्या करेंगे? कीबोर्ड पर F5 button दबाएंगे।
पावर पॉइंट में बुलेट की फॉर्मेटिंग करने के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य सही है? बुलेट पॉइंट का रंग बदल सकते हैं, बुलेट पॉइंट में जिफ इंसर्ट कर सकते हैं, बुलेट पॉइंट में ग्रेडियंट लगा सकते हैं या बुलेट पॉइंट में ऑडियो इंसर्ट कर सकते हैं। तो बुलेट पॉइंट का रंग बदल सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट के रिव्यू टैब में किस तरह के फंक्शन उपलब्ध नहीं है? स्लाइड शो, रिसर्च, थिसॉरस या स्पेलिंग। अब इस slide power review tab, review tab में क्या रहता है? रिसर्च होता है, थिसॉरस होता है और स्पेलिंग मिस्टेक्स भी होता है। तो स्लाइड शो ये हमारा स्लाइड शो के टैब में आता है। तो स्लाइड शो इंसर्ट टैब में मौजूद डैश डैश विकल्प का उपयोग करने करके भी टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट किया जा सकता है। Text fill, pictures, design fill या शेप्स। तो शेप्स लेके भी आप उसमें डबल क्लिक करके लिख सकते हैं, तो उसे भी टेक्स्ट बॉक्स में कन्वर्ट किया जा सकता है। पावर पॉइंट में पावर पॉइंट प्रोजेक्शन की स्लाइड का आकार बदलने के लिए सही विकल्प आपको कहाँ मिल सकते हैं? होम टैब में, डिजाइन टैब में, इंसर्ट टैब में या व्यू टैब में। तो डिजाइन टैब से आप उसका साइज बदल सकते हैं। यहाँ प्रदर्शित बिग फॉरवर्ड्स, बिंग फॉरवर्ड्स और सेंड बैकवर्ड विकल्प का उपयोग आपकी स्लाइड में शेप, टेक्स्ट बॉक्स और तस्वीरों को अरेंज करने के लिए होता है। वह डैश डैश टैब में मौजूद होते हैं। तो बिंग फॉरवर्ड, सेंड बैकवर्ड ये हमारे फॉर्मेट, होम, इंसर्ट या व्यू, ठीक है। फॉर्मेट ये टैब्स में मौजूद होते हैं। मतलब यहाँ पर कोई भी हम शेप्स लेते हैं आगे पीछे करने के लिए उसको फॉर्मेट से अरेंज कर सकते हैं। इनमें से किस टैब को में आपको टेक्स्ट इफेक्ट मिलते हैं जिनका उपयोग करके टेक्स्ट की सुंदरता बढ़ाकर उसे और अधिक आकर्षक बनाया जा सकता है? So home tab, insert tab, format tab या व्यू टैब। तो होम टैब में ज़्यादातर आपको कलर वगैरह टेक्स्ट को बदलने के लिए मिलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण है? माउंटेन लायंस, लायंस, लिनक्स और विंडोज। तो ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम का ये क्या रहता है?
नहीं है।
विंडोज ले लिया हमने। किसी डिस्क में वेब फोल्डर और फाइल को स्टोर करने का नामांकित क्षेत्र डैश डैश नाम से जाना जाता है। फ़ाइल, फोल्डर, आइकॉन या कंट्रोल पैनल। सो फोल्डर में आप सभी यहाँ पर स्टोर कर सकते हैं। डैश डैश टूल का उपयोग स्क्रीन पर स्थित किसी भी चीज का स्क्रीनशॉट लेने के लिए किया जा सकता है, जैसे किसी वेब पेज की तस्वीर का या किसी वेब पेज का एक भाग हो। स्निपिंग टूल्स, कैलकुलेटर्स, नोटपैड या स्काइप। तो स्निपिंग टूल से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। सेव एंड नेक्स्ट। आप अपने कंप्यूटर पर डेट और टाइम के फॉर्मेट को बदलना चाहते हैं। विंडोज में आप डैश डैश विकल्प का उपयोग करके सिस्टम की तारीख और समय के फॉर्मेट को बदल सकते हैं। Control panel, personalise, task manager या पेंट। तो कंट्रोल पैनल में से आप यहाँ पर साइज बना सकते हैं या फिर टास्क मैनेजर से भी आप क्लिक करके साइज, डेट एंड टाइम बदल सकते हैं। सो फिलहाल अभी हम कंट्रोल पैनल देते हैं, देन नेक्स्ट. निम्नलिखित में से कौन सा विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में उपयोग के लिए उपयोग किए जाने वाले फाइल्स कॉम्प्रेशन प्रोग्राम का उदाहरण नहीं है? विनजिप, रेड, विनरैर या पैकजिप। तो देखो रेड ये हमारा प्रोग्राम जिप करने के लिए मतलब कंप्रेस करने के लिए यूज नहीं होता। सेप डैश डैश किसी शेप पर लगाया जाने वाला ऐसा शेप फिल है जो
तो इंटरव्यू में साइकिल
एक रंग से दूसरे में बदलता है। स्लाइड्स फिल, पिक्चर और टेक्सचर फिल, ग्रेडियंट फिल और पैटर्न फिल। तो ग्रेडियंट फिल्स जो होता है मल्टी कलर का होता है, उसे अप्लाई कर सकते हैं। वर्ड डॉक्यूमेंट में एक शेप चुनने के बाद आप डैश डैश टैब से अपना आकार, आपका आकार बदल सकते हैं। पेज लेआउट, होम, फॉर्मेट या डिजाइन। सो फॉर्मेट या ऑप्शंस का यूज कर सकते हैं। वर्ड डॉक्यूमेंट में फॉन्ट साइज को डैश डैश में मापा जाता है। फॉन्ट को पॉइंट्स में मापा जाता, मतलब पॉइंट्स में कैलकुलेट किया जाता है। किस शेप या लाइन में जल्दी से एक पहले से डिजाइन किया हुआ आकर्षण डायल के लिए आप क्या लगाओगे? Paragraph style, shape style, shape effect, shape fill.
शेप स्टाइल लगा देंगे जिससे आपको डायरेक्टली वहाँ पर इफेक्ट शो होगा। सिलेक्ट किए हुए टेक्स्ट का रंग बदलने के लिए आप निम्नलिखित में से कौन सा आइकॉन पर क्लिक करेंगे? फॉन्ट कलर, तो फॉन्ट कलर से आप टेक्स्ट बदलते हैं तो फॉन्ट कलर ले लिया। इंसर्ट किए हुए टेक्स्ट बॉक्स में टेक्स्ट डालने के लिए आपको सबसे पहले टेक्स्ट बॉक्स डैश डैश करना होगा, क्लिक करना होगा। किस डॉक्यूमेंट का पेज साइज निर्धारित करने के लिए आपको किस टैब पर विकल्प मिलेगा? तो किसी भी डॉक्यूमेंट का साइज आप एडजस्ट करना चाहते हो तो वहाँ पर आपको फाइल, इंसर्ट, डिज़ाइन, तो यहाँ पर पेज लेआउट में आप उसकी साइज एडजस्ट कर सकते। वित्तीय बजट तैयार करने के लिए करने, उसका विश्लेषण करने और उसके बारे में पूर्वानुमान लगाने के लिए सबसे योग्य ऑप्शंस कौन सा होगा? DBMS, word processing, projection graphics या स्प्रेडशीट। तो देखो स्प्रेडशीट से आप मतलब एक्सेल का यूज़ करेंगे तो ज़्यादा आसानी से कैलकुलेट वगैरह कर सकते हैं, तो स्प्रेडशीट। कभी-कभी संस्थान का, संस्थागत साइबर फायरवॉल में एक विशेष कंप्यूटर का सॉफ्टवेयर इनका समावेश रहता है जिसे डैश डैश कहते हैं। फायरवॉल, नोड, प्रॉक्सी सर्वर या टर्मिनल्स। तो फायरवॉल रहता है। विशेषतापूर्ण डिवाइस में जैसे कि कैम कार्ड्स और स्टोरेज डिवाइस इन।